Then example 11, a boy has 3 library tickets and 8 books of his interest in the library. Of these 8, he does not want to borrow mathematics part 2 unless mathematics part 1 is also borrowed. यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट लाइन है। In how many ways can he choose the 3 books to be borrowed? ठीक है, इसको हम देख लेते हैं। देखिए आप कीवर्ड्स ध्यान रखिए, आपको 3 बुक चूज करनी है और कंडीशन क्या दे रखी है कि Mathematics 2 ये बोरो नहीं करेगा जब तक कि Mathematics 1 बोरो नहीं कर लेता। ठीक है, सीधी सी बात है, आप पार्ट 1 लेंगे तो ही पार्ट 2 लेंगे, पार्ट 1 के बगैर पार्ट 2 थोड़ी लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, आपके दो केस बन रहे हैं। Case 1 does not borrow M two Mathematics 2 और केस 2 बोरो Mathematics 2। ठीक है, अब आप देखिए Mathematics 2 बोरो नहीं करी है, मतलब 8 बुक्स में से आपकी 1 बुक जो कि Mathematics 2 की है ये नहीं ली है, तो आपके पास 7 बुक्स बची, जिसमें से कि आपको अब ये 3 बुक्स बाकी की बोरो करनी है, तो इसको आप सेवन सी थ्री वेज में कर सकते हैं। ठीक, एम टू Mathematics 2 की बुक स्पेसिफिकली नहीं ली है, तो टोटल क्योंकि आपके पास बुक्स 8 थी, इसमें से एक कम हो गई, 7 बुक्स आपके पास बची, जिसमें से कि आपको 3 बुक चूज करनी है, तो सेवन सी थ्री। ठीक, या फिर ये और वाला केस है, या तो केस 1 या तो केस 2। अब एम टू बोरो करी मतलब एम वन भी बोरो करी होगी, तो बोरो एम टू करने के लिए एम वन Mathematics 1 बोरो करी होगी, तो आपके पास 8 बुक्स में से 2 बुक्स स्पेसिफिकली जा चुकी है, आपके पास बची है 6 बुक्स। अब क्योंकि ये दोनों बोरोड है, ये आप ध्यान रखना, ये कैसा केस है आपका इंक्लूडिंग वाला, और ये कैसा केस था आपका एक्सक्लूडिंग वाला। तो इंक्लूडिंग में आपकी ये दोनों बुक्स एम वन एम टू की Mathematics 1 Mathematics 2 की आ चुकी है। अब कंडीशन के तहत 3 बुक में से आपको एक बुक और चूज करना है, तो जिसको आप कर सकते हैं सिक्स सी वन वेज में। ठीक, ये आप ध्यान रखना, ये एनसीईआरटी में भी क्वेश्चन था क्रिकेट टीम वाला, एक्सक्लूडेड और इंक्लूडेड। एक्सक्लूडेड में वो जनों को आपने हटा दिया है, अब जितने बचे हैं उसमें से आपको जितनी कंडीशन के तहत लेना है उनको आपको लेना है। इंक्लूडिंग में जो आ गए हैं उनकी गिनती दोबारा नहीं होगी। ठीक, तो यहाँ पे M one M two books आप चूज कर चुके हैं, इनकी गिनती दोबारा नहीं होगी। इनके अलावा आपको एक बुक और चूज करनी थी, इसीलिए सिक्स सी वन। तो या तो ये होगा या तो ये होगा। तो नंबर ऑफ वेज ये आपका हो जाएगा seven C three plus six C one, तो ये आपका हो रहा है थर्टी फाइव प्लस सिक्स मतलब फोर्टी वन। ये इसका आंसर है।
Then example 12, find the number of permutations of n different things taken r at a time such that two specific things occur together. ठीक है, इसको हम देख लेते हैं। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें हम क्या करते हैं, एक जगह प्रैक्टिकल लाइफ एग्जांपल ले लेते हैं, एन की जगह कुछ नंबर ले लेते हैं, आर की जगह कुछ नंबर ले लेते हैं। तो मैं दोनों कर देता हूँ यहाँ मार्जिन बना के। इधर आपकी है एन डिफरेंट थिंग्स, तो इधर आप कर लीजिए सिक्स डिफरेंट थिंग्स, इधर are taken at a time, यहाँ पर आप कर लीजिए four taken at a time. उसके बाद condition two specific things occur together, ठीक है, इंक्लूडिंग वाला केस, तो two things together occur together together, इधर भी और इधर भी। अब आप देखिए, इस छह में से आपने चार चीज़ें ली है, इन चार में से दो चीज़ें एक साथ आ रही है, इसका पहले आपको ध्यान रखना है, ठीक। मतलब चार चीज़ों के लिए मैं चार गोले बना देता हूँ, एक, दो, और इसमें दो चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड है इस तरह से, ठीक। तो अब ये क्या हो गया, अब देखिए टोटल तीन चीज़ें हो गई आपके पास, ये पूरी की पूरी एक एंटिटी है, दोनों मिलके एक एंटिटी बना रही है। तो इस एक एंटिटी के लिए आपके पास तीन प्लेसेस हैं, ये दोनों या तो शुरुआत में आ जाएगी, ये दोनों या तो बीच में आ जाएगी, या ये दोनों आखिरी में, जो पहला केस है आपका। तो ये पूरी एंटिटी, ये पेयर जो कि एक साथ आ रहा है, ये खुद को तीन तरीके से अरेंज कर सकता है, ठीक। तो यहाँ लिख देता हूं मैं, ये दो गोले arrange itself in three different ways. अब इसमें क्या है एंटिटी में, इसको मान लीजिए आप वन, इसको टू, तो ये वन टू टू वन, ये दोनों आगे पीछे हो सकते हैं। अभी वन टू आ रहा है, अब टू इधर आ गया, वन इधर आ गया, दोनों है साथ में ही, ओकर टुगेदर। तो साथ ही साथ क्योंकि आगे पीछे हो सकते हैं तो थ्री इंटू टू फैक्टोरियल, मतलब टोटल सिक्स वेज, ओके। या तो इसको इतना ही कर दीजिए आप। अब यहां पर आप देखिए, ये आपका क्या था, आर था, यहाँ पे ये एक चीज, ये दो चीज, ये तीन चीज, ऐसा करते करते अप टू आठ चीजें। और यहाँ पे भी यही हुआ, इधर चार चीजें थी तो टोटल आपके पास जगह कितनी बची, तीन, क्योंकि दोनों साथ में हो गए। तो यहाँ पे टोटल जगह कितनी बचेगी आपके पास, आर माइनस वन।
ठीक, तो ये पूरी की पूरी चीज arrange itself in R minus one ways, और क्योंकि आगे पीछे हो सकती है तो टोटल वेस एक बार फिर R minus one into two factorial, यहाँ पे टोटल आपका था आर इंटू टू फैक्टोरियल। ठीक, यहाँ कर दीजिएगा वन टू और टू वन समझने के लिए। अब टोटल वेस वो चीज़ों के लिए जो कि इंक्लूडेड थी, स्पेसिफिक थी। अब आपने दो चीज़ें हटा दी तो आपको दो चीज़ें और लेना है। इस कंडीशन के तहत आपके पास छः डिफरेंट थिंग्स थी, छः अलग-अलग वस्तु थी, जिसमें से कि आपने चार एक बार में ली, जिसमें से कि आपने दो चीज़ों को साथ में लिया। अब बाकी दो चीज़ें भी आपको लेना पड़ेगी ना, उनके लिए जगह डिसाइड करना पड़ेगी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रिमेनिंग टू। अब कितनी हो गई आपके पास, छः में से दो चली गई, चार बचे। अब चार आपने ली थी, उसमें से दो और चली गई, क्योंकि दो को आपने अरेंज कर दिया, दो बचे। तो फोर पी टू वेज में आप बाकी दो चीज़ों को ले सकते हैं। तो टोटल अरेंजमेंट इन सब चीज़ों का क्या हो जाएगा आपका, four P two multiplied by three into two factorial. और यहाँ पे टोटल अरेंजमेंट ये क्या हो जाएगा आपका, N minus two P R minus two. जैसे यहाँ पे सिक्स माइनस टू हुआ था, ऐसे यहाँ पे एन माइनस टू होगा और आर माइनस टू होगा। ठीक है, सिक्स माइनस टू होके फोर हुआ, फोर माइनस टू होके टू हुआ, तो यहाँ पे ये आया फोर पी टू। उसी तरह से N minus two R minus two होगा तो N minus two P R minus two multiplied by R minus one into two factorial. ये इसका आंसर है। ठीक, इसको हमेशा आप प्रैक्टिकल लाइफ एग्जांपल समझिएगा। पहले यहाँ पे आप नंबर लिख लीजिए, अगर आपकी प्रैक्टिस नहीं है अच्छी तो नंबर लिखने से, एग्जाम्पल लेने से क्या होगा कि आपको समझ में अच्छे से आएगा।